अभिवादन, प्यारे मित्रो, मैं हूँ पूस्क रेवी नेनी, रंग बीरंगे इलूरू भारत से, अतिव प्रसनता के साथ, निस्ठावान भारतिये लोग, आपको अतियंत सूप कामनाई भेजते हैं। आज वी सो बर्बे हिंदू के लिए सबसे महत्व कोना तथा प्रसनता भरी चुतिया हैं, तथा आज इसे आपके साथ मना कर, हम बहुत प्रसन हैं, हमारे सो में दिवाली एक त्योहार, अच्छाई वप्रकास का। इंदू धर्मा, परमपरागत रूप से सनातन धर्म के रूप में जाना जाता है, जिसका मतलब है जीवन का सास्वत सत्य, यह उस आवस्यक गून के बारे में वर्णन करता है, जो मनुशियों, जानवरों और पहुदों को एक जुट करता है प्रमान के साथ, जो उन्हें ग सम्मस्त अस्तित्व का स्त्रोथ है, इंदू धर्म में जीवन का असली उद्यश्य है, सरवच जीव को जानना है, जिससे ब्राह्मन कहा जाता है, और सास्वत अध्यात्मिक सत्य के साथ उन्ह जुड़ना, अंतिम लक्से है, खुद के कर्मों वजन्म पुनर जन्म के चक्र से मुक्ति हासिल करना, हिंदू चंदर कलेंडर, जिसके 12 मा, दर्ती के इर्दगील, चांद के धोर्नन पर आधारित होते हैं, दिवाली वर्ष के लगबग सबसे अंदेरे दिन मनाई जाती है, असुइन या कार्थिक के महिने में, जो अक्तूबर या नवंबर में पढ़त है, मतलब दियों की पंक्तियां, हिंदू धर्म की सम्रुद तथा विवीत परंपराओं में, दिवाली से जुड़ी सभी कहानियां, अंदेरे पर प्रकास की, अगनानता पर गनान की, और बुराई पर भलाई की जीत से प्राप्त खुशी का बयान करती है, इस पंचदी वस्यत यवहार के सुरुवात के बारे में कहीं कहानियां जुड़ी हैं, उन में से अधिक तर वीर वबुद्धिवान देटा बगवान विष्णू के इर्दगीर्द गुनती हैं, जो कई बार विष्व को खत्रे से बचाने के लिए दर्ती पर आउतरिद हु एक में वह राम हैं तथा एक राकसस राज को हरा कर अयोध्या में वापस आये थे। अन्य कहानियों में सामिल है बगवान करशने के रूप उनका आउतार जिसने सोलह हजार मैलाओं को एक अन्यतिक राजा से बचाया था। यह भी कहा जाता है कि वावन आउतार के रूप म उनका पांचवा उतार बगवान विशनु ने राजा बाली की जेल से बगवती लक्समी को आजात करवाया था। बगवती लक्समी बगवान विशनु की पत्नी बनती है तथा उनकी दीविय सक्ति वसत्ता के साथ साथ पवित्रता का प्रतीनी दितर करती हैं। कहा जाता है की तरती पर लक्षमी एक कमल के फूल पर आई थी। दिवाली के प्रतम दिन जिसे हिंदू धन प्रयोदेस कहते हैं लक्षमी की एक छवी या मूर्ती को सावधानी से धोया जाता है या हिंदूओं को उनके जीवन में सुद्ध विचारों तथा क्रिया कलापों के लिए खु वाली की पहली साम बहुत से हिंदू एक दिया जलाते हैं तथा इसे घर के सामने रखते हैं हिंदू देवताओं और देवियों की एक छवी या आकृती के वर्णन के लिए मुर्ती सब्द का प्रयोग करते हैं उन्हें बहुत आदर पुर्वक और सम्मान सईत रखा जाता ह क्योंकि वे भगवान पर ध्यान केंदृत करने के लिए पुजा करने वालों की मदद करती हैं मुर्तियों को आम तोर पर प्रति दिन स्नान कराया जाता है फुल मलाओं से सजाया जाता है तथा राजाओं और रानियों की तरह रखा जाता है दिवाली का दूसरा दिन नरक चतुरदेसी या छोटा दिवाली कहा जाता है। किमदन्ती यह है कि इस दिन भगवान करश्णन ने राक्सस नरकासुर से समुदाय को मुक्त करवाया था। उच्छव मानते मनाते हुए महमानों, परिवार तथा दोस्तों को गर पर बनी मिठाईया भेंट की जाती है। दिवाली का तिसरा दिन मैने का सबसे अंदेरा दिन होता है और पांच दिवसियत योहार का मुक्य दिन है। इसे लक्षमी पूजन भी कहा जाता है जब देवी लक्षमी जी की हिंदु दुनिया के कहीं भागु में पूजा की जाती है। परिवार प्रतेक घर के प्रविस्दवार पर देवी का स्वागत करने के लिए और अपने घरों में उनका आसिरवाद प्राप्त करने के लिए तेल के दिये जलाते हैं। वे जमीन पर रंगोली के आकरसक डिजाइन भी उकेरते हैं। इसे उंगुलियों से बनाया जाता है, हाटा, चावल के दानों या रंगिन चाग का इस्तिमाल करके, आकरूती, वरगाकार, आयताकार या गोलाकार हो सकती है, मुखे दर्वाजे को एक माला या तोरन नामक एक कपड़े के टुकड़े से सजाया जाता है, जिसे उपर लटका तोरन बनाया जा सकता है, फूलों की पंखोडियों तथा पान के पत्तों से या बढ़िया प्रिंट वाले एक कपड़े से, जिस पर उकेरे जाते हैं हाथी, मोर तथा ओम का चिन्न, एक पवितर सब्द जो परमेश्वर की आवाज का प्रतिनितित्व करता है, दिवाली के तिसरे दिन, प्रभु राम का उत्सव भी मनाया जाता है, हमें इसके पीछे की कहानी मिलेगी कुछ स्वादिस्ट दिपावली वीगन नार्स्ता पाने के बाद, हम यहां सुपरीम मास्टर टेलिविजन पर जल्दी ही वापस आ जाएंगे पुनस्वागत है हमारे कारेक्रम दिवाली, एक त्योहार, अच्छाई वा प्रकास गामें दिवाली के दोरान हिंदु भगवान राम की कहानी को याद करते हैं बहुत समय पहले राजा दसरत उत्तर भारत में एक राज्य पर सासन करते थे राजकुमार राम उनके सबसे बड़े बेटे और सियासन के उत्तराती कारी थे लेकिन राजकुमार राम की सोतेली मा चाहती थी कि इसकी बजाए उसका बेटा राजकुमार भरत राजा बने राजकुमार राम को 14 साल के वनवास के लिए बेच दिया गया उनकी पतनी स्री सीता और उनके भाई बबवान लक्समन उसके साथ गए एक दिन जबकि राजकुमार राम और लक्समन कहीं गए थे राक्सस राज रावन एक सादु का बेस बना कर सिता से बोजन माग कर चाल चलने लगे उसने सिता से विवा करने के लिए उसका अपरण कर लिया मगर उन्होंने मना कर दिया राजकुमार राम और लक्समर ने वानर देव खनुमान की मदद से सिता को छूड़ाने के लिए लंका के महल की और प्रस्तान किया अपने साहस्प्रोन प्रयपनों से राजकुमार राम स्री सिता जी को बचाने वह उनसे पुना मिलने में सक्सम हुए अंता तहा वे उतर भारत में अवध्या राज्य में घर लोटने में समुर्थ हुए लोगों ने उन्हें राष्टा दिखाने के लिए दिपक जलाए और दिखाने के लिए कि पलाई की कैसे जीत हुई है राम और सीता की कहानी रामाहिन नामक एक महा कावे में पताई जाती है अब दिवाली के हर तिसरे दिन लोग नायक भगवान राम और सीता की अपने निर्वा संसे वापसी के परति सम्मान देना जारी रखते हैं उनके स्वागत में घरों को दीपकों से सजाया जाता है तथा उनके आग्मन का जस्न आतिस भाजी के साथ मनाया जाता है इसके अलावा परिवार परातनाई करने के लिए और पुईतर बजन गाने के लिए मिलते हैं कहीं हिंदूओं के लिए अगला दिन नए साल की सुरुवात माना जाता है दिवादी का चोथा दिन आसा और अच्छी चीजों के वादे से भरा हुआ है लित्रों और रिष्टेदारों से मिलने के लिए लोग नए कपड़े पहेंते हैं और वे भूजन का आदान प्रदान भी करते हैं लोग एक दुसरे को साल मुबारक कहते हैं जिसका अर्थ है नया साल मुबारक हो उत्सव मनाने के लिए कहीं हिंदू मंदीर चाते हैं लोग अन्रकुट नामक भूजन का प्रसाद लाते हैं जिसका अर्थ है बोजन का परुवत जैसा कि नाम से पचा चलता है, बोजन मंदिर में एक पहाड के आकार में देताओं और देवियों को अरपन किया जाता है, एक समारों के बाद बोजन पुझा करने वालों में भाटा जाता है, दिन की समाप्ति के लिए संगीत और नूतिय और एक बवे आतिस भाजी का प्रदर्शन होता है दिवाली के आखिरी दिन को भाई दुझ कहा जाता है यह समय है भाईयों का अपनी भेनों के गर मिलने जाने का जहां उन्हें बहुत स्वादिस्ट भूजन परोसा जाता है बदले में भाई अपनी भाईयों को प्रेम वा समर्पन के तोर पर कुछ पैसा या घाना देते हैं दिवाली के समय का अन्यद्धर्मों में भी मात्व होता है भारत में हर मंदीर साहिब अमरुत सर के स्रोनम मंदीर को चमचमाते दियों से रोसन किया जाता है लोग गुरुद्वार जो सिखों का एक महत्व पुर्णोतीर सर्स्तल है इसके आसपास स्थित सरोर में मुंबतियां बहाते हैं इसके अलावा जैन उस अक्षन का जस्न मनाते हैं जब दिवाली के दोरान पकवान महावीर मुक्स या सासवत आनंद की स्थिती में पहुंचे थे दर असल दिवाली समारों दुनिया बर में लोगों द्वारा साजा किया जा सकता है हिंदू वगेर हिंदू समान रुप से नूतिय, गायन, दावत तथा उपहरों के आदान प्रदान से दिवाली का सम्मान करते हैं महिलाएं और लड़कियां सचती है चमकदार काच की चुडियों के साथ रंग बेरंगी उत्सव के कपड़े पहनती है तथा हाथों पर महेंदी नामक एक पोते के लाल रंग से हाथों पर एक खुब सुरत डिसाइन चित्रित करती है संदेश है जीत, उदार्ता, निस्वार्तदा और नेतिक ताका और जैसे पूरी दिवाली के त्योहार के दोरान रोस्नी चमकती है हमें याद दिलाती है हर दिल में धन्य प्रकास की प्यारे दर्सको आज हमारे साथ आपका सहचर्य पाकर हम अतिप्रसंद है